Organization एक ऐसी आर्ट है जो हमारी लाइफ में धीरी धीरे आती है हम समय के साथ साथ इसे सीखते हैं कोई भी एक रात में इसमें successful नहीं हो सकता लेकिन छोटे छोटे आइडियाज को अगर हम अपने लाइफ में इंप्रिमेंट करेंगे तो ये चीज़ें में थोड़ी जल्दी आ जाएंगे ऐसे ही आज कुछ छोटे छोटे आइडियाज और हैक्स मैं आपके से शेयर करूँगी और मैं आशा करती हूँ आपको ये चीज़े ज़रूर पसंद आएंगी तो वीडियो स्टार्ट करेंगे लेकिन उससे पहले फ्रेंज मैं हूँ पूनम और मैं स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है कैश्डिम स्वीट पूनम आपने अगर अभी तक में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल बेटन को जरूर प्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे और अगर आपको वीडियो पस्ट आती है तो प्रीज वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा तो चलिए देली नहीं करेंगे और जल्दी से भी वीडियो को स्टार्ट करेंगे बात करते हैं हैक नमबर वन की जो है स्टील रैक देखें ये रैक मेरे पास पिछले कहीं सालों से है जब से मेरी किचन बनी थी तब से और क्योंकि मेरी किचन नॉन मॉंडोलर है तो मेरे जितने भी परतान रोज मर रहा के होते हैं वो सब इसी में रखे रहते हैं और ये मेरे sink area के एकदम just उपर लगा है तो बरतन धोने के बाद मैं इसी में रख देते हूँ जिससे जो extra पानी होता है वो sink में चला जाता है तो इससे मेरी kitchen फैलती भी नहीं है और अच्छे से organize रहती है ये मेरा one time investment था जो मुझे बहुत पसंद आया और देखे इस steel का है एकदम steady है मजबूत है तो सालों साल ये कहीं जाने वाला नहीं है तो अगर आपकी kitchen भी non modular है तो इस तरह की rack का आप use कर सकते हैं जो आपको बहुत सालों तक फाइदा देगी तो इक बार try ज़रूर कीजेगा बात करते हैं hack number two की जो है s hook s hook को आप अपने kitchen में कहीं पर भी लगा कर अपने kitchen को organize कर सकते हैं देखे मैंने इसी rack में इस तरह से s hook का use किया है ये s hook मेरे husband ने बनाए थे अगर इस तरह से s hook को आप घर पे नहीं बना सकते हैं तो आप इन्हें market से भी purchase कर सकते हैं एक s hook लगबग 10 रुपी का मिल जाता है बहुत महंगा नहीं मिलता है और आप इस तरह से side में कहीं पर भी लगा के उस जगे को utilize कर सकते हैं जिनका use आप normally नहीं कर पाते हैं तो इस s hook की help से जितने मेरे extra जो specialize होते हैं कर्ची होती हैं उन्हें मैं side में hang कर लेती हूँ और देखे इस तरह भी मैंने s hook लगाया है जिसका मैं पूरी तरह से use कर रही हूँ kitchen में कहीं सारी बरतन ऐसे होते हैं जिनकी कोई proper जगे नहीं होती लेकिन इस तरह के hooks से हम उन्हें आराम से organize कर सकते हैं और आराम से उन्हें ढून भी सकते हैं बात करते हैं hack number 3 की जो है basket को लेकर देखे मेरे पास ये basket है जो मैं kitchen के लिए लेकर आई थी तो मैं क्या करती हूँ कि नीचे की side इसमें एक जो news paper होता है उसको डाल लेती हूँ और उस news paper को डालने से ये फाइदा होता ही कुछ भी extra नीचे से गंदा नहीं होता है उसके बाद मैंने इसमें organize किये हैं अपने जितने भी oil container हैं वो और जो मेरे रोज मर्रा के देशी घी के डब्बे होते हैं तो इस तरह से जो उनका extra घी वगेरा है वो इधर उधर नहीं फैलता है और मेरा जो kitchen है वो organize रहता है इस तरह से इन सारे घी के containers को और oil containers को मैं एक जगे store करके रखती हूँ और उसे रखती हूँ इस तरह से chopping board के उपर अब इससे क्या फायदा होता है कि जब भी हमें counter top के सफाई करनी होती है तो आप अपने basket को हटाईए और easily वहाँ से साफ कर लीजे ये सभी चीज़े मैं एकी जगे रखती हूँ ताकि ये ही चीज़े मेरे लिए handy हो जाएं और सारी ही चीज़े मेरे gas stove के जस्त बराबर में ही रहती है तो इस तरह से मुझे घी या फिर तेल के लिए इधर उदर अपनी kitchen में नहीं दोड़ना पड़ता और सिर्फ यही नहीं देखे मैंने और भी baskets इस तरह से use कर रखी है अपनी kitchen में और जब से मैं इनका use कर रही हूँ मेरे जो kitchen है वो पूरी तरह से organize रहती है इस वाली basket में मैंने रखा है देखे इस तरह से tea और sugar और कुछ napkin paper जिनके मुझे दिन में कहीं कहीं बाज ज़रूत पड़ती है और इसे हमेशा मैं रखती हूँ अपने right hand side में ताकि चीजों को उठाने में मुझे आसानी रहे जब से मैंने basket का use किया है मेरे लिए चीजे आसान हो गई है और kitchen को साफ करना भी आसान हो जाता है क्योंकि आराम से आप basket को उठाईए और cleaning कर लीजे बात करते हैं hack number 4 की जो है ceramic port को लेकर देखें मेरे पास इस तरह का ये ceramic port है ये मैं 10 rupees का एक लेकर आई थी क्योंकि ये बहुत सस्ते थे इसलिए मैंने इसी time पर ये दो ले लिये थे और इनको मैं plant के लिए use नहीं करती हूँ इन्हें दोनों को मैं use करती हूँ as a spoon holder तो मेरे पास जितनी spoon है और जितने folks वगेरा है या फिर बड़ी spoons है उन सब को मैं इनके अंदर organize करके रखती हूँ इससे चीजे मेरे बिलकुछ सामने भी रहती है और kitchen देखने में खुबसूरत भी लगती है तो अगर आपके पास भी इसी तरह के कोई ceramic planters हैं तो उन्हें आप सिर्फ plants लगाने के लिए ही नहीं बलकि इस तरह से अपने kitchen को organize करने के लिए भी use कर सकते हैं बढ़ते हैं hack number 5 की तरफ जो है plastic rack देखे ये rack मेरे पास पिछले 6-7 सालों से है बिलकुल भी इधर उधर नहीं गई है नहीं तो इसका color गया है शायद मैं इसको 200 से या फिर 500 के बीच में लेके आई थी मुझे अभी अच्छे से याद नहीं है ये आपको 2-tier, 4-tier या फिर 3-tier जितने में आपको जरुत है उतने में आराम से available हो जाता है आप इसको online भी purchase कर सकते हैं मैंने इसको local market से लिया था और देखिए उपर की जो rack है उसे में यूज करती हूँ जितना में मेरा baking से related सामान होता है उसके लिए उसके बार मैं रखती हूँ इसमें अपने इस तरह से बड़े जो मग्स होते हैं उन्हें और उसके नीचे मैं इस तरह से उर्गनाइज करके रखती हूँ बढ़ते हैं hack number 60 तरफ जो है DIY spice rack अगर आपकी kitchen भी non-modular है और आपके पास भी organization के लिए ज़्यादा चीज़े नहीं हैं तो आप try कर सकते हैं इस तरह की DIY spice rack मैंने पिछली वीडियो में आपके साथ इसको share किया था इसका link मैं आपको description box में provide करा दूँगी टोटी waste सामान से हमने इसको बनाया था और जब से मैंने इसको use किया है तब से मेरी जो kitchen है वो काफी हद तक organize हो गई है चीजे सामने ही होती हैं तो आराम से मिल जाती हैं इसको साफ करना भी बहुत आसान है और अगर एक चीज़ से नहीं तो किसी दूसरी चीज से हम इसको बना कर तयार कर सकते हैं जो देखने में भी खुबसुरत लगती है और हमारी kitchen को और भी ज़्यादा organize फिल कराती है चलिए इसके साथ देख लेते हैं hack no 7 जो है knife holder बड़े knife को hold करने में उन्हें organize करने में हमें बहुत दिक्कत आती है तो हम क्या करेंगे तो देखे मैंने लिया है ये इस तरह का एक बड़ा मग जो थोड़ा सा तूटा हुआ था और इसको मैं अच्छे से use कर पाऊंगी मैंने क्या किया है इसके अंदर मैंने भड़ लिये हैं इस तरह से चावल आप इसके जगे पर नमक का भी use कर सकते हैं और देखे चावल को इस तरह से इकसार किया उसके बाद हमारे जितने knife थे मैंने इसके अंदर इस तरह से रख दिये हैं अब ये बिल्कुल नहीं हिलेंगे ना ही इधर उदर जाएंगे और इस तरह से हमारा एक DIY knife holder त्यार हो गया चलिए AC के साथ जान लेते हैं hack no.8 को जो मेरा favorite hack है अगर मेरी तरह आपकी kitchen भी non modular है और counter top का नीचे का जो area है वो पूरी तरह से दिखता रहता है यानि उसके अंदर का जितना भी clutter होता है वो हमारी आँखों के सामने ही रहता है तो आप try कर सकते हैं इस तरह से curtains को मैंने यहाँ पर पुराने curtains का use किया है जो मेरे पास एकदम waste थे आप चाहिए तो इसकी जगे पर DIY कर सकते हैं या फिर साड़े से या फिर नई जो curtains हैं उनका भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंस एक बार आप अपनी किचन में इस तरह से curtains जरूर ट्राय किज़ेगा या आपकी किचन को organize दिखाने में काफी हल्फ करेंगे So friends that's for all today I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और फिर से consider कराती हूँ अगर वीडियो पसंद आया है तो प्रीस लाइक कीज़ेगा शेर कीज़ेगा और चैनल को जरूर सब्स्क्राइब कीज़ेगा फिर मुलकात होगी आपसे इसी तरह की इंदस्री वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना धे सारा ख्याल रखेगा बाबाए